Indo-Pacific रीजन में आजकल बहुत टेंशन है। इसके पीछे बहुत रीजंस हैं, जैसे कि बॉर्डर इश्यूज, इकोनॉमिक कंपटीशन और मिलिट्री मॉडर्नाइजेशन। इस टेंशन के सेंटर में है यूएस और चाइना की राइवलरी। ये दोनों ग्लोबल पावर्स इस रीजन के लिए अलग-अलग विजन्स रखते हैं। जैसे जैसे चाइना अपनी मिलिट्री पावर बढ़ा रहा है, यूएस अपनी मिलिट्री एज बनाए रखने और अपने एलाइज को रीअश्योर करने के तरीके ढूंढ रहा है। इसीलिए यूएस ने स्ट्रेटेजिक मूव्स लिए हैं, जैसे कि हाल ही में US Navy द्वारा पेट्रियट इंटरसेप्टर मिसाइल्स डिप्लॉय करना। यह डिसीजन चाइना की बढ़ती मिलिट्री कैपेबिलिटीज, खासकर एडवांस्ड Hypersonic Weapons के डेवलपमेंट को लेकर बढ़ती चिंता को दर्शाता है। ये वेपन्स यूएस और उसके एलाइज के लिए बहुत बड़ा थ्रेट हैं, क्योंकि इन्हें डिटेक्ट करना और मौजूदा Missile Defense सिस्टम से इंटरसेप्ट करना मुश्किल है। Patriot Missiles डिप्लॉय करना यह क्लियर सिग्नल देता है कि यूएस चाइनीज अग्रेशन को रोकने और Indo-Pacific में स्टेबिलिटी बनाए रखने के लिए कमिटेड है। Patriot Missile System एक combat proven air defence system है, जो एयरक्राफ्ट, बैलिस्टिक मिसाइल्स और क्रूज मिसाइल्स के खिलाफ अपनी इफेक्टिवनेस के लिए जाना जाता है। यह सिस्टम ज्यादातर लैंड बेस्ड ऑपरेशंस के लिए बनाया गया था, इसलिए US Navy का इसे शिप्स पर डिप्लॉय करने का डिसीजन स्ट्रेटजी में एक बड़ा बदलाव है। यह एडेप्टेशन बदलते थ्रेट्स के लिए ज्यादा फ्लेक्सिबिलिटी और रिस्पॉन्सिवनेस देता है। अपने शिप्स को Patriot मिसाइल से इक्विप करके US Navy का उद्देश्य Indo-Pacific में एक ज्यादा मजबूत डिफेंस अम्ब्रेला बनाना है। यह मूव यूएस के नेवल एसेट्स और उसके एलाइज की प्रोटेक्शन को और मजबूत बनाएगा, खासकर किसी कॉन्फ्लिक्ट की स्थिति में। Patriot Missiles का डिप्लॉयमेंट सिर्फ एक डिफेंसिव मेजर नहीं है, यह चाइना और दूसरे रीजनल एक्टर्स को एक पॉलिटिकल सिग्नल भी है कि यूएस अपनी मिलिट्री प्रेजेंस बनाए रखने और इस रीजन में फ्रीडम ऑफ नेविगेशन को कायम रखने के लिए प्रतिबद्ध है। US Navy के Patriot Missiles को डिप्लॉय करने के पीछे एक प्रमुख कारण चाइनीज Military Technology का तेजी से होता एडवांसमेंट है, खासकर Hypersonic Weapons में। हाइपरसोनिक मिसाइल्स माच 5 से भी ज्यादा स्पीड से ट्रैवल करते हैं, जिससे उन्हें इंटरसेप्ट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। चाइना का हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी को हासिल करने का प्रयास यूएस और उसके एलाइज के लिए एक बड़ी चिंता का विषय है, क्योंकि इसमें इस रीजन में पावर बैलेंस को बदलने की क्षमता है। Hypersonic Weapons का डेवलपमेंट चाइना की अपनी मिलिट्री को मॉडर्नाइज करने और Indo-Pacific में यूएस के डोमिनेंस को चुनौती देने की व्यापक स्ट्रैटेजी का हिस्सा है। इस स्ट्रैटेजी में एक ब्लू वाटर नेवी बनाना, अपने न्यूक्लियर आर्सेनल का विस्तार करना और एडवांस्ड साइबर वॉरफेयर कैपेबिलिटीज को डेवलप करना शामिल है।
यूएस इन डेवलपमेंट्स को अपने इंटरेस्ट्स के लिए एक सीधा थ्रेट मानता है और अपनी मिलिट्री प्रेजेंस को मजबूत करके और अपनी टेक्नोलॉजिकल एज को बनाए रखने की कोशिश करके इसका जवाब दे रहा है। यूएस चाइना की बढ़ती मिलिट्री माइट को लेकर अकेला चिंतित नहीं है। जापान, जो इस रीजन में यूएस का एक प्रमुख एलाय है, भी इन चिंताओं को साझा करता है और अपनी डिफेंस कैपेबिलिटीज को बढ़ाने के लिए यूएस के साथ सक्रिय रूप से कोलैबोरेट कर रहा है। इस कोलैबोरेशन में एडवांस Missile Defense Systems का जॉइंट प्रोडक्शन भी शामिल है, जैसे कि US Navy द्वारा डिप्लॉय किए जा रहे Patriot missiles. US Japan alliance Indo-Pacific में सिक्योरिटी का एक महत्वपूर्ण आधार है। दोनों ही देश शेयर्ड थ्रेट्स के सामने कोऑपरेशन के महत्व को समझते हैं। Missile Defense Systems का जॉइंट प्रोडक्शन इस अलायंस की ताकत और एग्रेशन को रोकने की साझा प्रतिबद्धता का प्रमाण है। यह कोलैबोरेशन सिर्फ Missile Defense तक ही सीमित नहीं है। फोर्स की इसमें joint military exercises, intelligence sharing और टेक्नोलॉजी ट्रांसफर भी शामिल हैं। Section five, expert opinions, analysing the deployment. US Navy द्वारा Patriot Missiles के डिप्लॉयमेंट ने डिफेंस एनालिस्ट्स और एक्सपर्ट्स के बीच बहस छेड़ दी है। कुछ लोगों का तर्क है कि यह कदम चाइना के Hypersonic Weapons प्रोग्राम से पैदा होने वाले खतरे का मुकाबला करने के लिए जरूरी है। उनका मानना है कि यूएस को चाइनीज अग्रेशन को रोकने के लिए एक विश्वसनीय डिटरेंट बनाए रखना चाहिए। हालांकि दूसरों का तर्क है कि इस डिप्लॉयमेंट से टेंशन्स बढ़ सकते हैं और इस रीजन में एक आर्म्स रेस शुरू हो सकती है। चाइना का मिलिट्री मॉडर्नाइजेशन Indo-Pacific में मौजूदा सिक्योरिटी आर्किटेक्चर के लिए एक बड़ी चुनौती पेश करता है। यूएस और उसके एलाइज इस चुनौती का जवाब देने के तरीके ढूंढ रहे हैं ताकि स्टेबिलिटी बनी रहे। Section six, implications for regional security. US Navy द्वारा Patriot Missiles के डिप्लॉयमेंट के Indo-Pacific की रीजनल सिक्योरिटी पर महत्वपूर्ण इंप्लीकेशंस हैं। यूएस के एलाइज जैसे कि जापान, साउथ कोरिया और ऑस्ट्रेलिया इस डिप्लॉयमेंट का स्वागत करेंगे। चाइना इस कदम को प्रोवोकेटिव मान सकता है और अपनी मिलिट्री प्रेजेंस को बढ़ा सकता है। यूएस अपनी मिलिट्री सुपीरियॉरिटी बनाए रखने और अपने एलाइज को रीअश्योर करने की कोशिश कर रहा है। इन विरोधी हितों का खेल Indo-Pacific के सिक्योरिटी लैंडस्केप को आकार देता रहेगा। कैसे है।
Section seven, the Taiwan question, a flash point in the Pacific. Taiwan Strait को आमतौर पर Indo-Pacific में कॉन्फ्लिक्ट के लिए एक संभावित फ्लैश पॉइंट माना जाता है। चाइना ताइवान को अपने टेरिटरी के रूप में दावा करता है और उसने एकीकरण हासिल करने के लिए बल के इस्तेमाल से इनकार नहीं किया है। संयुक्त राज्य अमेरिका आधिकारिक रूप से वन चाइना पॉलिसी का पालन करते हुए ताइवान को खुद का बचाव करने के लिए साधन प्रदान करने के लिए प्रतिबद्ध है। US Navy द्वारा Patriot Missiles के डिप्लॉयमेंट का ताइवान स्ट्रेट पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ सकता है। हालांकि यह स्पष्ट रूप से नहीं कहा गया है, लेकिन यह संभव है कि इन मिसाइल्स का इस्तेमाल चाइनीज अटैक की स्थिति में ताइवान का बचाव करने के लिए किया जा सकता है। यह संभावना पहले से ही नाजुक स्थिति को और भी जटिल बना देती है और यूएस चाइना राइवलरी में शामिल हाई स्टेक्स को उजागर करती है। Conclusion, navigating uncertain waters. Indo Pacific एक महत्वपूर्ण मोड़ पर है। आज प्रमुख शक्तियों द्वारा लिए गए फैसले रीजनल सिक्योरिटी और ग्लोबल स्टेबिलिटी के लिए दूरगामी परिणाम लाएंगे। US Navy द्वारा Patriot Missiles का डिप्लॉयमेंट यूएस और चाइना के बीच बढ़ती स्ट्रेटेजिक कंपटीशन का एक स्पष्ट संकेत है। हालांकि यह कदम अग्रेशन को रोकने के लिए जरूरी हो सकता है, लेकिन यह गलतफहमियों को दूर करने और बढ़ते तनाव के जोखिमों को नियंत्रित करने के लिए बातचीत और कूटनीति की जरूरत पर भी प्रकाश डालता है। यूएस और चाइना को शांतिपूर्वक कोएग्जिस्टेंस और अपनी प्रतिद्वंद्विता को जिम्मेदारी से नियंत्रित करने के तरीके खोजने होंगे।